हेलो फ्रेंड्स कोक विट टेस चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे आलू परवल की सूखी सबजी तो आई ये बनाना शुरू करते हैं इसके लिए ये मैंने धाई सो ग्राम परवल ले लिये हैं सबसे पहले हम परवल को इस तरह चाकू से स्क्रैब कर लेंगे इसके बाद हम इसे पानी में अच्छे से धो लेंगे और सुखा लेंगे इसके बाद हम इसे कट करेंगे इस तरह से हम परवल को लंबा लंबा काट लेंगे बीज में जो पक्के बीज आएंगे हम उन्हें निकाल कर साइड में रख देंगे और लंबा लंबा काट कर हम परवल को रेडी कर लेंगे यह आलू परवल की सबजी 10 से 15 मिनट में रेडी हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है ये देखें फ्रेंड्स सारे परवल को मैंने इस तरह लंबा-लंबा कट कर लिया है अब हम तीन आलू ले लेंगे इसे हम पानी में रखेंगे ताकि ये काले ना पड़ें आलू को हम लंबे टुकडों में परवल की तरह ही काट लेंगे अब हम सबजी बनाना शुरू करते हैं कडाई में कुकिंग ओयल डालेंगे ओयल जैसे ही गरम हो जाए हम इसमें परवल डाल देंगे इसे बनाने के लिए मैंने सरसो के तेल का यूज किया है सरसो के तेल में ये बहुती क्रिस्पी बनती है मिडियम टू हाई फ्लेम पर परवल पर क्रिस्पी कोटिंग आने तक हमेने फ्राई कर लेंगे ये देखिए फ्रेंड्स परवल पर एक बढ़िया क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है इस स्टेज पर हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे सेम कड़ाई में हम आलू डाल देंगे और आलू पर भी एक बढ़िया क्रिस्पी कोटिंग आने तक हम इने फ्राई करेंगे आलू पर फ्रेंड्स जब एक बढ़िया क्रिस्पी कोटिंग आ जाती है तो ये खाने में भूती टेस्टी लगते हैं मिडियम टू हाई फ्लेम पर हम इने फ्राई कर लेंगे। हम इने धक देंगे ताकि आलू हमारे कुक भी हो जाएं। पीच पीच में हम धक्कन को हटा कर चेक कर लेंगे और इसे अलगते पलटते हुए हम सेख लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स आलू पर बेक बढ़िया क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और आलू को भी हम पलेट में निकाल लेंगे। अब हम पैन में दो चमच कुकिंग ओएल डालेंगे। एक साबुत लाल मिर्च डाल देंगे और आदा चोटा चमच हम इसमें सरसो डाल देंगे जीरे और सरसो को अच्छे से चटकने दें आप हम इसमें बारी कटी हुई अद्रक और हरी मिर्च डाल देंगे कुछ सेकंड के लिए अद्रक और हरी मिर्च को हम पकाएंगे जिसे की इसका कच्चापन चला जाए आप हम इसमें अपने अलू और परवल डाल देंगे mix कर देंगे आदा चोटा चमच हल्दी पाउडर डालेंगे स्वादा नुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और एक चोटा चमच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब गैस की फ्लेम को लो कर देंगे परवल और अलू के अच्छे से कुक हो जाने तक हम इसे ढखकर लो फ्लेम पर पका लेंगे ये देखे फ्रेंड्स अलू और परवल हमारे अच्छे से गल गई हैं सौफ्ट हो गई है अब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे आदा चोटा चमच लाल मिर्श पाउडर डाल देंगे आदा चोटा चमच हम इसमें अमचुर पाउडर डाल देंगे अमचुर पाउडर डालने से सबजी में टेस्ट बहुती बढ़ जाता है आदा चोटा चमच गरब मसाला डाल देंगे और परी कटावा हरा धनिया डाल देंगे सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे ये आलू परवल की सबजी केवल 10 से 15 मिनट में रेडी हो जाती है और बहुती टेस्ची बनती है आप भी इस रेसिपी को फोलो करके एक बार आलू परवल की सबजी जरूर बनाए आपको भी बहुती पसंद आएगी लो फ्लेम पर एक मिनट हम ढखकर पका लेंगे ये देखे फ्रेंड्स कितनी बड़िया आलू परवल की सबजी हमारी रेडी है अब हम इसे गर्मा गरम सर्व करेंगे हाँ तो फ्रेंड्स आलू परवल की सबजी की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें फिर मिलेंगे कैसी रेसिपी के साथ आप हमारी ये रेसिपी भी ट्राइ कर सकते हैं